हमीरपुर जिला के समीरपुर में नवनियुक्त भाजपा प्रदेश प्रभारी अविनाश राय खन्ना ने बैठक की अध्यक्षता की। इस अवसर पर पूर्व मुख्यमंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल, केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर, जिला अध्यक्ष बलदेव ष्षर्मा के अलावा पार्टी के मंडलाध्यक्ष, मोर्चा प्रभारी और चुने हुए बीडीसी व जिला परिषद के पदाधिकारी मौजूद रहे। अविनाश राय खन्ना ने कहा कि प्रदेश प्रभारी बनने के बाद जिला के प्रवास पर पहुँचे हैं और सारे प्रदेश को समझने और देखने के लिए काम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बूथ तक जाकर सभी कार्यकर्ताओं से मिलकर पार्टी की नीतियों को जन जन तक पहुंचाना है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार की तीन साल की उपलब्धियों को लोगों तक पहुँचाने के लिए कार्यकर्ता किस तरह से काम करें, इस पर काम किया जाएगा।
यहाँ रूटीन का प्रवास है क्योंकि अभी नए प्रभारी बनने के बाद सारे प्रदेश को देखना है, समझना है और कार्यकर्ता जो लगे हुए हैं उनका हौसला अफजाई करनी है। जो हमारा बूथ तक कार्यकर्ता, पन्ना प्रमुख सभी कार्यकर्ताओं से मिलना जुलना और अभी अभी हमने जिला परिषद ब्लॉक समिति जीती है, सरपंच और पंच जीते हैं, नगर कौंसिल नगर परिषद जीती है, उन लोगों से भी मिलने का प्रोग्राम है ताकि जो लोगों ने उनको जिम्मेवारी दी है वो अच्छी तरह जिम्मेवारी निभा पाएँ। जो हमारी सरकार के तीन वर्ष हुए हैं उन सभी कार्यक्रमों को कार्यकर्ता नीचे तक कैसे लेके जाए उसके लिए भी कार्यकर्ताओं से बात हो रही है।
अविनाश राय खन्ना ने कहा कि भाजपा के लिए पूर्व CM Dhumal most respected leader हैं और इनकी हाजिरी हर जगह बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि पार्टी को धूमल का मार्गदर्शन हर समय बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि नेता का चुनाव चुनावों के बाद होता है। उन्होंने कहा कि हर चीज़ समय आने पर तय होती है और इसके लिए अभी बहुत समय है।
अभी दो साल पड़े हैं। धूमल जी हमारे आ, मैं कह सकता हूं कि most respected leader of the Himachal Pradesh हैं, तो इनका मार्गदर्शन, इनका हाजिरी हर जगह रहेगी। अब पार्टी में आपको पता ही है कि भारतीय जनता पार्टी कभी भी किसी पार्टी कार्यकर्ता के सिर पे चुनाव लड़ती है, पार्टी पार्टी इश्यूज के ऊपर चुनाव लड़ती है, नेता का चुनाव चुनाव के बाद होता है।
सर पिछले विधानसभा चुनावों में धूमल जी को आखिरी समय में पार्टी का नेता घोषित किया था, तो क्या इस बार भी कोई संभावना है?
हर चीज समय आने पे बताई जाती है। देखिए, अभी तो भारतीय जनता पार्टी क्योंकि बाकी राज्यों में दूसरे चुनाव शुरू हो गए हैं असेंबली के, अगर जरूरत पड़ी तो हो सकता है कि कोई केंद्रीय नेता, हमारे केंद्रीय नेता तो बैठे हैं यहाँ अनुराग जी, तो ये भी चुनाव में लगेंगे, सब लोग लगेंगे, धूमल साहब बैठे हैं ये भी लगेंगे, मुख्यमंत्री खूब लगे हुए हैं, हम लोग खुद लगे हुए हैं। चुनाव जीतना है उसके लिए सारे कार्यकर्ता और सब नेता बैठकर मिलकर चुनाव में जाएंगे।
अविनाश राय खन्ना ने कांग्रेस को फटकार लगाते हुए कहा कि कांग्रेस आज मुद्दा विहीन नेता विहीन पार्टी है। उन्होंने कहा कि आज हिमाचल विधानसभा में जो काम किया है, उससे कांग्रेस को पूरे देश में इसका जवाब देना पड़ेगा। वहीं कांग्रेस के इस तरह से काम करने से जनता ने भी दुख मनाया है, क्योंकि राज्यपाल के साथ इस तरह का व्यवहार निंदनीय है।
देखिए, कांग्रेस जो है ना, एक सेंटेंस में कहूँ तो आज मुद्दा विहीन, नेता विहीन और दिशा विहीन पार्टी हो चुकी है। और मैं समझता हूँ जो उन्होंने असेंबली में किया है, हिमाचल एक देवभूमि है, जहाँ के लोग देवतुल्य लोग हैं, ऐसा सब लोग कहते हैं और मैंने देखा भी है, लेकिन उस चीज को उन्होंने बदनाम किया है। कांग्रेस आज हिमाचल में, बल सारे देश में एक अपना मॉरल कहते हैं कि खो चुकी है। आज उसका कोई भी नाम लेने वाला नहीं है। आज जिस ढंग से उन्होंने हिमाचल में किया है, कांग्रेस सारे देश में उसको इसका जवाब देना पड़ेगा और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता तो इससे बहुत हाथ तो है ही, लेकिन जनता को मैंने जो फील किया है कि जनता ने बड़ा दुख मनाया है कि हमने नेताओं को यहाँ अपने इशू सॉल्व करने के लिए भेजा था, ना कि गवर्नर जो कि फर्स्ट सिटीजन ऑफ स्टेट होता है उसको घेरने के लिए भेजा था।
भाजपा प्रदेश प्रभारी अविनाश राय खन्ना ने राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कहा कि आज राहुल गांधी को कोई भी सीरियस नहीं लेता है और मीडिया भी सिर्फ न्यूज के लिए ही इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने राहुल गांधी से पूछा कि वे बताएँ कि आज तक देश के हित के लिए क्या बयान दिया है।
देखो, राहुल को कोई सीरियस नहीं लेता। कौन लेता है सीरियस बताओ? आप लोगों को ही मजा आता है कि वो बोले कुछ तो हम एक न्यूज चलाएँ, ठीक है, वो एक न्यूज के लिए तो उनका स्टेटमेंट ठीक है। आज तक मुझे कोई ऐसा उसका बयान बता दो जो उसने पार्टी या देश के हित के दिया हो।
पंजाब में भाजपा को नगर निगम चुनावों में हार पर प्रदेश प्रभारी ने कहा कि पंजाब में कांग्रेस कब्जा करने की राजनीति कर रही है। उन्होंने कहा कि पंजाब में गुंडागर्दी करके बूथों पर कब्जा किया है और भाजपा के उम्मीदवारों के साथ मारपीट करने के काम किए हैं, जो कि लोकतंत्र के लिए सही नहीं है।
उसका बहुत बड़ा कारण है कि वहाँ जो जहाँ उन्होंने गुंडागर्दी की है, वहाँ जिस ढंग से बूथों को कैप्चर किया, जिस ढंग से हम लोगों को कंपेन करने नहीं दी, यहाँ तक मैं एक इंस्टांस बताता हूँ, समझ सकते हो कि वहाँ का चुनाव क्या था। हमारे तीन कैंडिडेट उनको उठाया गया, पीटा गया, फिर उनसे ही अपने पोस्टरों को पढ़वाया गया, उनके खिलाफ ही थाने में रिपोर्ट कराई गई, वहीं उनसे माफी मंगवाई गई। इससे मतलब आप समझ सकते हैं कि डेमोक्रेसी का वहां पर क्या हाल है। वो जीत नहीं है, वो कब्जा करते हैं। पहले पंजाब च भी कब्जा करना सी, वो कब्जा करने वाली गल है।